और वजन कम होने का सबसे बड़ा कारण यही है कि ज़्यादातर कंपोनेंट्स इस गाड़ी के अंदर प्लास्टिक के बने हुए हैं। जैसे हम ये टैंक हो गई, ये पार्ट हो गई, ये पार्ट हो गई, ये पार्ट हो गई, पीछे के मड फ्लैप हो गई, आगे के मड फ्लैप हो गई। This all things are completely made up of plastic. तो आज हम इसके बारे में पूरी जानकारी लेने वाले हैं कि पाँच साल चलने के बाद भी इस गाड़ी की क्या कंडीशन होती है। So hello guys, welcome back to the world of Rajan double zero two five. As you can check out already on the title and the thumbnail, today we are going to talk about five years old Yamaha FZ. जितने भी FZ Yamaha ने अभी तक मार्केट में लॉन्च करा है, सबने अपनी तरफ से बहुत ही बेहतर परफॉर्मेंस देने का फुल ट्राई किया है और यामाहा की सेल कभी कम नहीं होती है FZ की खास करके। 2019 का अभी 24 चल रहा है, तो समझ लो कि गाड़ी पाँच साल पुरानी हो चुकी है। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि पाँच साल पुरानी Yamaha FZ में क्या क्या खास हुआ करती थी, पावर कितनी थी, कैपेसिटी कैसी थी और ये गाड़ी और कितने दिन तक चल सकती है, वो मैं सारी चीज़ें आपको आज इस वीडियो में बताने वाला हूँ। मैं पर्सनली इसे पिछले पाँच साल से चला रहा हूँ। सबसे पहले गाइस ये देख लो, कुछ इस तरह से आती है इसकी चाबी, Yamaha F Z V three की चाबी। हालांकि ये चाबी बहुत ही पुरानी डिजाइन है यामाहा की। अभी 2024 में भी यामाहा जो FZ को लॉन्च कर रही है उसकी भी चाबी सेम टू सेम आपको ऐसे देखने को मिल जाती है। कुछ इस तरह से सामने से गाड़ी दिखाई देती है। सबसे पहले आते हैं इसके वाइजर पे, तो देख लो ये शेप मेरे को तो पर्सनली बहुत ही ज्यादा पसंद था। हालांकि अब वाली मॉडल में यामाहा ने इस शेप को डिसकंटिन्यू कर दिया है और उनकी न्यू शेप कुछ इस तरह की आ चुकी है, जैसा आप स्क्रीन पे देख सकते हो। ये शेप लोगों को भी बहुत ही ज्यादा पसंद आया करती थी, because ये लगती है पूरी स्पॉटी, थोड़ी इसकी हाइट हुआ करती थी, बट अभी 2024 वाली थोड़ी सी छोटी कर दी गई है और उसका शेप भी थोड़ा अटपटा सा कर दिया गया है, बट अपने सेगमेंट वो गाड़ी अभी भी बहुत ज्यादा बिक रही है। कुछ इस तरह से आता है इसका हेडलैम्प, इसमें आपको मिल जाती है हैलोजन बल्ब की हेडलैम्प और नीचे में यहाँ पे एक छोटी सी आपकी एक और आपको यहाँ पे मिलती है। इंडिकेटर देख लो इसकी एज रेगुलर जो यामाहा की चली आ रही है, हालांकि 2024 वाले में भी आपको सेम टू सेम ऐसी ही इंडिकेटर्स देखने को मिल जाती है। यहाँ पे हम आते हैं देख लो इसके सस्पेंशन पे, तो इसमें आपको टेलीस्कोपिक फॉक्स सस्पेंशन आपको मिल जाती है, जो कि देख लो यहाँ पे थोड़ी ये लीक कर रही है। अब क्योंकि ये गाड़ी पाँच साल पुरानी है तो मेरे को आपसे हर चीज़ ये भी शेयर करनी थी कि पिछले पाँच साल में चार बार मैं इसको सस्पेंशन बनवा चुका हूँ। चार बार बनवाने के बाद भी शॉक एब्जॉर्बर ऑयल जो इसमें जाती है वो देख लो इसकी लीक करती है हमेशा, मतलब पाँच से छः महीने पे अक्सर आप सर्विस सेंटर पे काम कराओ या बाहर लोकल में कराओ, इसकी टेलीस्कोपिक सस्पेंशन में से ऑयल की लीकेज होती ही है। सामने से ही शुरुआत हुई थी, तो आज आते हैं इसके व्हील पे। व्हील और इसके ब्रेक के बारे में हम जान लेते हैं। तो इस गाड़ी का देख लो फ्रंट व्हील से हम शुरुआत करते हैं। इसमें आपको मिल जाते हैं एलोएस व्हील, जो कि हंड्रेड बाई एटी की इसकी डायमेंशन है और ये सत्रह इंच के एलोएस व्हील आपको इस गाड़ी में मिल जाते हैं। फ्रंट में इसके आपको डिस्क ब्रेक कंपनी ऑफर किया करती थी 2019 के अंदर, लेकिन इसमें एबीएस नहीं हुआ करती थी, इसे नॉन एबीएस बाइक इसमें हुआ करती थी। तो इसमें आपको फ्रंट में मिल जाते हैं 282 mm के डिस्क प्लेट, जिसमें बेबरी की ब्रेक कैलिपर आपको इसमें मिल जाती है। कुछ इस तरह से इसका देख लो ब्रेक ऑयल जो कि यहाँ से टूट गया। ऑब्वियसली पाँच साल पुराना है तो ये छोटे मोटे कंपोनेंट्स तो टूटते ही रहते हैं। एंड गाइस ब्रेकिंग के मामले में बेबरी का अच्छा खासा नाम है, इसकी परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी रहती है। हालांकि देख लो इसको कंपनी को इसमें एबीएस इंक्लूड करनी चाहिए थी, बट उस टाइम पे एबीएस का उतना ज़्यादा चलन नहीं था, यामाहा ने कॉस्ट कटिंग करने के लिए इसमें से एबीएस ही उड़ा दिया। बट अब जो FZ 2024 के अंदर यामाहा लॉन्च कर रही है, उसमें आपको डुअल चैनल और सिंगल चैनल दोनों एबीएस देखने को मिल जाते हैं। राइट प्रोफाइल की खासियत देख लो, स्पॉटी लुक। एक्चुअल में FZ की स्पॉटी लुक तो इस राइट और लेफ्ट प्रोफाइल से देखने के बाद ही पता चलती है। अगर आप इसको सामने से ऑब्जर्व करोगे उतनी ज़्यादा अट्रैक्टिव आपको नहीं लगेगी, बट आप इसको जब साइड से देखोगे ना तो आपको ये थोड़ी अट्रैक्टिव लुक लगती तो है। और यही इस लुक की वजह से मैंने इस गाड़ी को परचेज करा था। इस राइट प्रोफाइल में शुरुआत करते हैं इसके फ्यूल टैंक्स। यहाँ पे एक जो स्टिकर आप देख रहे हो ये भैया देख लो अलग से लगवानी पड़ती है, कंपनी आपको लगा के नहीं देती है। और दूसरी बात सबसे पहली की है ना, ये देख लो ये, ये टोटली फाइबर की मेड है। हालांकि 2019 से पहले भी जो थी या फिर अभी 2024 में जो है उन सबकी फ्यूल टैंक में आपको ये बाहर से तो प्लास्टिक की फिनिशिंग दिखाई देती है, बट एक्चुअल में इसके अंदर एक छोटी सी मात्र 13 लीटर की, क्योंकि इस बाइक की फ्यूल कैपेसिटी 13 लीटर की है, तो इस प्लास्टिक पार्ट के अंदर मेटल से बनी हुई एक राउंड शेप की 13 लीटर की फ्यूल टैंक होती है। उसी तरह से यहाँ पे अगर आप नीचे आ जाते हो तो यहाँ पे देख लो ये कुछ पार्ट ऑफ एसेसरीज है जिसमें यहाँ पे वेंटिलेशन लगा हुआ तो है, बड़े किसी काम को आती नहीं है, बट हाँ यहाँ से एयर पास होके अंदर इंजन को जा सकती है, क्योंकि इसमें आपको एयर कूल्ड इंजन दिखाई देती है। इसके साइड में आप यहाँ पे आ जाओ, इंजन की बात हम बहुत जल्द करने वाले हैं, लेकिन उससे पहले यहाँ पे देख लो इधर में आपको थोड़ी ये सिल्वर कलर की फिनिशिंग देखने को मिलती है, जो कि शुरू में मेरे को लगती थी कि ये मेटल की बनी होती है, बट एक्चुअल में ये भी प्लास्टिक की बनी हुई है। ठीक है, देख लो ये भी प्लास्टिक की बनी हुई है। प्लास्टिक के बनने से एक बेनिफिट ये होती है गैस की गाड़ी की कर्व वेट, जो गाड़ी की वजन होती है ना, वो काफ़ी हद तक कम हो जाती है। अब इस गाड़ी की वेट की बात कर लें तो इस गाड़ी का वजन मात्र 135 किलो है। पीछे में आपको मिल जाता है ग्रैब हैंडल। उसके बाद नीचे में यहाँ पे देख लो इस गाड़ी का आपको पीछे का ब्रेक पैडल, कुछ इस तरह का इसका ब्रेक पैडल है। ये राइडर के लिए फुट रेस्ट, ये पीछे के पैसेंजर के लिए फुट रेस्ट, और यहाँ पर देख लो इसकी एग्जॉस्ट, काफ़ी छोटी सी एग्जॉस्ट है जिसके ऊपर ये थोड़ा प्लास्टिक का फिनिशिंग किया हुआ है। ये भी प्लास्टिक की फिनिशिंग है, ये भी प्लास्टिक की फिनिशिंग है, बट ये अंदर हम देख लो ये आप ये मेटल के बनी हुई इसकी एग्जॉस्ट है। जैसा आप यहाँ पे देख पा रहे हो कि प्लास्टिक के अंदर यहाँ पे एग्जॉस्ट है, सेम इसी तरह से फ्यूल टैंक के अंदर भी आपको मेटल की टैंक मिलती है, जो मैंने आप लोगों को बता रखा। इस गाड़ी के पीछे के सस्पेंशन की भी बात करते हैं तो इसमें आपको पीछे मिल जाती है single seven step adjustable monocoque suspension आपको मिल जाती है, जो कि यहाँ पे रेड कलर से है। और अब बात करते हैं गाइस इसके पीछे के व्हील, तो जैसा मैंने बताया इस गाड़ी के अंदर आपको फ्रंट में डिस्क ब्रेक तो कंपनी प्रोवाइड कर देती है, लेकिन इसके पीछे के टायर में कंपनी डिस्क ब्रेक नहीं, ड्रम ब्रेक उस टाइम पे प्रोवाइड करा करती थी। लेकिन 2019 के मॉडल के अंदर इससे एक ऊपर वेरिएंट आया करती थी जिसमें आपको डुअल चैनल डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाती थी। हालांकि उसमें भी एबीएस नहीं हुआ करती थी। व्हील की बात कर रहा तो इसमें भी हंड्रेड बाई एटी की सत्रह इंच की एलोएस व्हील कंपनी आपको प्रोवाइड किया करती थी, जो कि ठीक है भाई। अब क्योंकि बात अगर टायर की हो रही है तो मैं आपको बता दूं गाइस, मैंने इस गाड़ी का पिछला टायर चेंज कर रखा है। हालांकि मैंने इसका फ्रंट टायर अभी तक चेंज नहीं कराया है, पिछले पाँच साल से इसका फ्रंट टायर चेंज नहीं है। पीछे के साइड में देख लो इस गाड़ी की ये जो एंगुलर शेप इसके सामने से चलते आ रही है ना, ये काफी ज्यादा प्रीटी लगती है। इसमें देख लो आप नीचे यहाँ पे आपको मिल जाता है यामाहा का एक स्टिकर, कुछ इस तरह से इसकी आपको इसकी टेललाइट मिल जाती है। टेललाइट के नीचे में एक रिफ्लेक्टर, उसके नीचे यहाँ पे नंबर प्लेट, नंबर प्लेट के नीचे प्लास्टिक की मड फ्लैप, और इसके पीछे के देख लो इंडिकेटर्स। आप देख सकते हो कि इंडिकेटर्स इसके पीले पड़ने शुरू हो गए हैं because ये गाड़ी पाँच साल पुरानी है। तो पाँच साल के बाद देख लो कुछ इस तरह से इसके इंडिकेटर जो है वो दिखाई देने लगते हैं। मैं तो लेफ्ट प्रोफाइल में एज सिमिलर मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा इस गाड़ी का चैन स्पॉकेट, जो कि आधी कवर और आधी खुली इसमें आपको चैन स्पॉकेट मिलती है। एंड यहाँ पर देख लो, यहाँ पे मैंने ये यामाहा जो आपको दिखी हुई मिल रही है, ये कंपनी से नहीं आती है, मैंने अलग से लिखवा रखा था। यहाँ पे इसकी एग्जॉस्ट की बॉक्स होता है, क्योंकि इसकी एग्जॉस्ट थोड़ी छोटी कर दी गई है, तो यहाँ पे इसकी बॉक्स वर्क करती थी, जिसकी वजह से ये काफ़ी ज़्यादा हद तक कम नॉइस क्रिएट करती है। हालांकि मैं इसे आपको अभी स्टार्ट करके भी मैं आपको इसकी आवाज़ सुनाऊंगा कि पाँच साल के बाद Yamaha FZ की आवाज़ कैसी हो जाती है। But one thing I want to say you, इसका देख लो चैन स्पॉकेट, मैं इसकी चैन की बात करने वाला हूँ। ये देखो आप, ये कितनी लूज है। इस पाँच साल में मैंने दो बार इसके चैन को चेंज कराया है और दो बार चेंज होने के बाद भी इसकी चैन अभी पूरी तरह से ढीली पड़ चुकी है। अब बात कर रहे हैं गाड़ी के ग्राउंड क्लियरेंस की, तो ग्राउंड क्लियरेंस क्या होती है जो मैं हर वीडियो में बताता हूँ। रोड से लेकर गाड़ी तक के बीच जो हाइट होती है उस हाइट को बोला जाता है ग्राउंड क्लियरेंस, और इस मॉडल में आपको 162 mm की ग्राउंड क्लियरेंस कंपनी प्रोवाइड कराती है। ओके सो गाइस, अब we are going to talk about this engine. इस गाड़ी में आपको मिल जाता है single cylinder four stroke S O H C engine, जो कि 149 सीसी की है और ये 12.4 पीएस की पावर जनरेट करती है एंड 13.3 न्यूटन मीटर की टॉर्क जनरेट करके देती है। सो गाइस, इस गाड़ी के अंदर एक चीज और है कि आपको केवल सेल्फ स्टार्ट देखने को मिल जाती है, पावर स्टार्ट इसमें किक नहीं आया करती। हालांकि FZ के फर्स्ट जनरेशन में किक हुआ करती थी, बट इस जनरेशन के आने के बाद से इसमें से किक को हटा दी गई है, मैं जैसा मैं आप लोगों को बताया। और इसमें आपको मैं नज़दीक से अगर दिखाऊँ तो यहाँ पर देखो, ये इसकी क्लच वायर, इसकी सेल्फ बॉक्स, तो गाड़ी की सेल्फ स्टार्ट होती है, जिसको जानकारी नहीं हो यही वो सिस्टम है जो गाड़ी को सेल्फ स्टार्ट प्रोवाइड कराती है। एंड this is accelerator, ये देखो ये थ्रोटल की ये यहाँ होती है, जो यहाँ से ये रेस होती है, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखो आप, ये ट्विस्ट होती है और ये जो वायर है ना, ये वायर, ये वायर ही एक्सेलरेटर, ये थ्रोटल से कनेक्ट होती है। जब इससे हम यहाँ पे घुमाते हैं तब ये देख लो, ये वायर इस चीज़ को यहाँ पे पुश करके इसे घुमाती है और इससे हमारी गाड़ी आगे भागती है। अब एक चीज़ जो बहुत ही सरप्राइजिंग है इस गाड़ी के अंदर आप लोगों के लिए, अब आप लोग सोच रहे होंगे कि गाड़ी की पाँच साल हो चुकी है, इसके व्हील चेंज हो चुके हैं, इंजन में इसके बहुत सारे कंपोनेंट चेंज हो चुके हैं, तो ये गाड़ी कितनी चली होगी? आप लोग अंदाज़ा लगा रहे होंगे कि ये गाड़ी कितनी चली होगी। बट अगर आप इस गाड़ी का ऑडोमीटर की रीडिंग देखोगे कि गाड़ी कितनी चली है तो आप कंफ्यूज हो जाओगे कि क्या राजन भाई पाँच साल में इतना कम चलाया आपने। भाई नॉर्मली क्या होता है, पाँच साल में लोग पचास हज़ार, साठ हज़ार, एक लाख किलोमीटर तक गाड़ी को खींच देते हैं, बट मैंने इस गाड़ी को पाँच साल के अंदर भी मात्र पता कितना चलाया है, चलो मैं आपको ओडोमीटर पर ही दिखाऊंगा। भाई because मेरे पास गाड़ियां हैं, चार पांच गाड़ियां हैं, तो बहुत ही कम चलती हैं कोई भी गाड़ियां। ये भी गाड़ी मैंने शौक शौक में ले तो ली थी, बट ये गाड़ी उतनी चली भी नहीं। लेकर चलता हूँ इसके मीटर पे और आपको दिखाता हूँ ये गाड़ी हमारी कितनी चली है। बट उससे पहले अगर यहाँ पे पहुंच गए हैं ना, तो इसके सीट के बारे में बात कर लेते हैं। इसमें आपको देख लो स्प्लिट सीट कंपनी ऑफर किया करती थी, और इसमें आप पीछे के सीट को खोलने के लिए यहाँ पे देख लो आपको एक की होल दे दिया जाता था। आप इसमें अपनी गाड़ी की चाबी लगा के इसको पुश करके अपनी सीट को खोल सकते थे और वहाँ पे आप अपने डॉक्यूमेंटेशन, फर्स्ट एड किट एक्सेट्रा आप वहाँ पे रख सकते थे। तो अब देख लो फाइनली गाइज, इसको लेकर चलते हैं मीटर पे, उसके बाद हम बात करेंगे इसके हैंडल बार के बारे में भी, बट उससे पहले इस गाड़ी को मेन स्टैंड से उतार के साइड स्टैंड में कर लेते हैं। वंस अगेन हमने गाड़ी को साइड स्टैंड में लगा लिया, बिकॉज मीटर कंसोल और हैंडल बार के बारे में बात करने के लिए साइड स्टैंड में गाड़ी थोड़ी अच्छी लगती है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि इसमें कोई भी मैनुअल सिस्टम तो भैया इसमें है ही नहीं, ना ही इसमें आपको स्पीडोमीटर मैनुअल मिलता है। टोटल चीज़ें इसमें डिस्प्ले के अंदर ही आती है, जो कि कही जाती है डिजिटल। तो यहाँ पे देख लो इसका की होल मैनुअली, इसमें यहाँ पे देख लो हमें की इंटर करनी है। ये देख लो हमने किया इसे ऑन, और क्योंकि ये गाड़ी फ्यूल इंजेक्टर है, ठीक है, इसमें आपको देख लो यहाँ पे एफ जेड इसका नाम यहाँ पे है, जहाँ पे लिखी हुई है फ्यूल इंजेक्शन। तो इसमें आपको फ्यूल ऑन ऑफ करने के लिए कोई बटन नहीं है। जब आप इसके चाबी को ऑन करते हो देखो मोटर रोटेट होती है जो टैंक से इंजन में फ्यूल को सप्लाई करती है। तो ये देख लो हमने इसे कर लिया है ऑन, गाड़ी हमारे न्यूट्रल में है। And the main thing guys, ये देख लो आप गाड़ी का ओडो, ठीक है, देख रहे हो आप गाड़ी कितनी चली है, three double zero one four kilometre, यानी कि तीस हज़ार चौदह किलोमीटर ओनली, मात्र तीस हज़ार किलोमीटर गाड़ी चली है पिछले पाँच साल में। मैंने जैसा बताया आप लोगों को गाइस, बाइक बहुत ही कम चलाता हूँ मैं, इसीलिए पाँच साल के अंदर मैंने मात्र तीस हज़ार चलाया। हालांकि मेरे को नहीं लगता है कि कोई भी ऐसा बंदा होगा इस कंट्री के अंदर खास करके जो स्पोर्ट बाइक को पाँच साल में मात्र तीस हज़ार किलोमीटर चलाता होगा। बट आपके भाई को देख लो यहाँ पे मात्र तीस हज़ार चौदह किलोमीटर, ठीक है। फ्यूल गेज जिसकी ब्लिंक हो रही है यहाँ पे, बट इससे घबराना नहीं है, अभी भी हमारी गाड़ी में आधा टैंक फ्यूल है। तो मैं आपको इसका एक डिसएडवांटेज भी बता देता हूँ, इसमें आप कितना भी फ्यूल डला लो, आप इसके फ्यूल गेज के हिसाब से तो अंदाज़ा लगाना मत, क्योंकि ये ज़िंदगी भर गलत बताती है। आप टैंक फुल करवा लोगे ना तो इसका फ्यूल गेज आपको कंप्लीट बताएगा, पूरा कंप्लीट, पर जैसे आप दो चार किलोमीटर चला लोगे ये वापस से बिलिंग करने लग जाती है। मैं इस गाड़ी को स्टार्ट करके आपको इसका एग्जॉस्ट साउंड भी सुनाऊंगा कि पाँच साल चलने के बाद Yamaha FZ कैसी साउंड करती है। ठीक है, ये हो गई इसकी मिरर। तो इसमें देख लो आपको यहाँ पे मिल जाती है पासिंग लाइट। एक सेकंड इसको ऑन कर ले हम पहले, ये देख लो आप, ये होती है इसकी पासिंग लाइट। ये देखो आप पासिंग लाइट हो गई। ये इसकी हाई बीम लो बीम करने की switch, this is indicator and this is horn. इसमें आपको सिंगल हॉर्न मिलता है देखने को यहाँ पे, ये देखो यहाँ पे सिंगल हॉर्न है, आप देख सकते हो। यहाँ पे आप चाहो तो इसमें डबल लगा सकते हो, आपको स्पेस दे दी गई है, आप डबल भी लगा सकते हो। देख लो राइट साइड के हैंडल पे जाता है, यहाँ पे एक्सेलरेटर, और ये देख लो इसका ये इंजन ऑन ऑफ करने का ignition switch, this is disc brake, और यहाँ पे आपको मिल जाता है ये फ्रंट डिस्क ब्रेक के लिए ब्रेक ऑयल का सेक्शन, और यहाँ से आप इसके ब्रेक ऑयल की क्वांटिटी भी चेक कर सकते हो जो आपको यहाँ पे मिल जाती है। ये स्विच आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे भाई, इसे बोलते हैं बी एस फोर स्विच। अब क्योंकि जब से गाड़ियां बी एस फोर आई थी, B S two, B S three तक आपको कोई भी टू व्हीलर बाइक थी उसमें आपको हेडलाइट ऑन ऑफ करने की स्विच दे दिया करती थी कंपनी। पर जब से बी एस फोर लॉन्च हुई है, B S four, B S six, अब तो बी एस सेवन भी आ गई, उसमें कंपनी ने हेडलाइट को ऑफ करने का सिस्टम हटा दिया था और गाड़ी के हेडलाइट को उन लोगों ने डायरेक्ट कर दिया था, जिससे बहुत लोगों के बल्ब खराब हो रहे थे, बैटरी का कंज्यूमेशन ज़्यादा हो रहा था। तो उसके लिए एक जुगाड़ लॉन्च हुई बी एस फोर स्विच। सभी लोगों ने यहाँ पे मैनुअली एक स्विच लगाया जिससे आप चाहो तो अपने हेडलाइट को ऑन और ऑफ कर सकते हो। तो मैंने भी ऑब्वियसली लगा रखा था, बिकॉज मैं नहीं चाहता था कि मेरी गाड़ी की हेडलाइट का बल्ब बार बार ख़राब हो तो मैंने यहाँ पे स्विच ये लगा रखी थी। सो ये एसेसरीज में अलग से कंपनी प्रोवाइड नहीं कराती है। यहाँ पे देख लो, ये आपको केवल यहाँ पे ब्लैंक मिलती है क्योंकि FZ के अंदर हेडलाइट ऑन ऑफ करने का स्विच यहीं पे दिया करती थी, बट बी एस फोर आने के बाद ये स्विच को यहाँ से हटा के परमानेंटली डिसकंटिन्यू कर दिया गया। तो फाइनली टाइम आ गया है इस गाड़ी को स्टार्ट करने का और अपने सभी भाइयों को इसकी एग्जॉस्ट साउंड सुनाने की। तो चलो यहाँ पे देख लो, गाड़ी हमारी ऑन है और ये अभी है न्यूट्रल में, न्यूट्रल की इंडिकेशन आ रही है। अब मैं इसे करता हूँ स्टार्ट और आपको सुनाता हूँ कि पाँच साल के बाद भी गाड़ी के इंजन की आवाज़ कैसी है और ये कैसा परफॉर्म करती है, ठीक है। तो पहली बात कि आपको इसमें एक्सलेटर लेकर नहीं, केवल इसे छोड़ देना क्या काम था, because ये फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम है, तो इसमें आपको एक्सलेटर लेकर सेल्फ लेने की जरूरत थी नहीं, केवल आपको सेल्फ प्रेस करना था। हम करते हैं इसे प्रेस, ये देखो सेल्फ इंडिकेशन वाली लाइट इन लाइन यहाँ से बिगड़ चुकी है। चलो इसे करते हैं प्रेस, ये देखो आप एक सेल्फ में स्टार्ट। ये देखो गाइस, सबसे पहली बात कि पाँच साल के बाद भी एक सेल्फ में स्टार्ट हो गई, because इसका बैटरी भी हमने चेंज करा रखा है। पहली बैटरी इसकी चार साल में ख़राब हुई थी, मैं आपको बता दूं चार साल में पहली बैटरी ख़राब हुई थी, तो पिछले साल हमने इसमें एक बैटरी डाला था जो कि अभी तक चल रही है, ठीक है। अब देखो सुनो इसकी आवाज़, हम देते हैं इसे थ्रोटल, ये लो भाई, अब इसे करते हैं यहाँ से ऑफ, ये लो जी। तो कुछ इस तरह से थी आपकी Yamaha F Z V three दो हज़ार उन्नीस मॉडल, पाँच साल पुरानी FZ की एग्जॉस्ट साउंड। परफॉर्मेंस वाइज गाड़ी मैं अभी भी चला रहा हूँ, अच्छी परफॉर्म कर रही है। आप अगर आप टाइम टू टाइम किसी भी गाड़ी को मेंटेन करते हो तो पाँच साल के आप पंद्रह साल तक किसी भी गाड़ी को अच्छे तरीके से चला सकते हो। और क्योंकि हमारे यहाँ बाइक की कार की वैलिडिटी पंद्रह साल की होती है, तो ठीक है, मेंटेन कर करके हम किसी भी गाड़ी को लॉन्ग टर्म यूज़ कर सकते हैं। पाँच साल पुरानी Yamaha FZ आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना। और अभी क्योंकि FZ का नया शेप मार्केट में बहुत तेज़ी से बिक रहा है, आपको कौन सी शेप ज़्यादा अच्छी लगती है, अभी वाली या फिर पहले वाली, ये आप मेरे को कमेंट करके ज़रूर बता। मेरे दिल से आप लोगों से एक चीज़ की रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और ये गाड़ी आप लोगों को कैसी लगती है कमेंट करके ज़रूर बताना।